दोस्तों, संघर्ष टू फ्लोर पर आने को पूरी तरह से तैयार। इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रोड्यूसर Ratnakar Kumar जी के कार्यालय में। संघर्ष टू की पूरी टीम भी यहाँ मौजूद है। हमारे साथ डायरेक्टर खुद Parag Patil हैं, जिन्हें हमने हाल ही में विदेशों के दौरा करते हुए देखा है, कई तस्वीरें, वीडियोस बैंकॉक के भी। सबसे पहले तो आप ये बताएं कि क्या वाकई में विदेशों में शूटिंग होनी है संघर्ष टू की? क्योंकि जैसा कि रत्नाकर सर ने मेरे पहले इंटरव्यू में बताया था, एक बहुत बड़ा मेगा बजट फिल्म है। बताइए सर।
अ, सबसे पहले तो आपके चैनल को Parag Patil स्टाइल सिनेमा का नमस्कार। अ, जी हाँ, जो न्यूज़ आप सुन रहे हैं बिल्कुल विदेशों में शूटिंग होगी संघर्ष टू की।
तो कौन-कौन से देश? बैंकॉक तो वैसे मैंने आपको देखा काफ़ी मज़ा ले रहे थे और आपके साथ इस फिल्म के को प्रोड्यूसर मिस्टर कुलदीप श्रीवास्तव जी भी थे, हैं? तो कौन-कौन सा लोकेशन आप लोगों ने देखा?
जी जी। हम लोग लोकेशन हंटिंग पे गए थे और संघर्ष टू की शूटिंग बैंकॉक, फुकेट, पटाया और दुबई और यूपी के कई क्षेत्रों में होगी।
ऐसा क्या दिखाने वाले हैं आप? इतनी मतलब विदेशों में इतने सारे देशों का आपने नाम ले लिया, इतने ज़्यादा पैसे लग रहे हैं, क्या इस बार क्या तहलका मचेगा?
तहलका तो मचेगा बिल्कुल, जब संघर्ष है, जब संघर्ष बेसिकली क्या है, ऑडियंस को संघर्ष फर्स्ट से बहुत ज़्यादा संघर्ष टू से एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि कहीं ना कहीं फर्स्ट पार्ट बहुत ही अपने आप में एक कीर्तिमान साबित हुआ है, तो उसके हिसाब से लोगों के एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाते हैं। और मेरे स्क्रिप्ट की डिमांड है, जब हम लोग बहुत सारे स्क्रिप्ट्स पर बैठ रहे थे तो अचानक जब वीरू ठाकुर ये सब्जेक्ट लेकर आए हमारे पास में, तो चीज़ें बहुत अच्छी लगी। बहुत ज़्यादा स्केल पे जो संघर्ष टू हम लोग जिस स्केल पर सोच रहे थे, बिल्कुल हूबहू उन्होंने उसी लेवल पर लिखा था। तो एक बड़े कैनवास की ज़रूरत है भोजपुरी सिनेमा को। आ, संघर्ष टू सिर्फ मेरी फिल्म नहीं है, पूरी भोजपुरी सिनेमा की फिल्म है, आ, जो अपने आप में भोजपुरी सिनेमा के लिए एक नए डायमेंशंस, एक नई चीज़ें सेट करेंगी। जो एक सिनेमा फिल्म मेकिंग का जो कैनवास होता है, उस कैनवास के बैरियर्स को तोड़ के एक नया कैनवास और एक नए बैरियर्स बिठाए जाएंगे संघर्ष टू में।
ये जो पहली वाली संघर्ष थी उसकी कहानी आगे बढ़ रही है क्या?
अभी मैं कहानी की को डिस्क्लोज नहीं करूंगा।
नहीं, आप बता सकते हैं, मैं किसी को नहीं बताऊंगा।
नहीं, बिल्कुल कैमरा के सामने है तो बिल्कुल सब जान जाएंगे, लेकिन संघर्ष टू है ये। आ, बिल्कुल हमारे पहले वाले आ, सिनेमा से या पहले वाले फिल्म से कहीं पे भी इस चीज़ का मेलजोल नहीं है, एक नई फ्रेश कहानी है और उसी को हम लोग फॉलो कर रहे हैं।
बिल्कुल, और काफ़ी दिनों से हम सभी के मन में ये हलचल मची थी, काफ़ी सवाल थे कि भाई साथ साथ हीरोइनें इस फ़िल्म के लिए आप लोग जो हैं देख चुके हैं, बातचीत कर चुके हैं और आखिरकार आप लोगों ने आकर ऑफिशियल तौर पर हीरोइन का नाम भी सबके सामने रख दिया।
हम्म, हम्म, जी।
तो क्यों आखिर इसी हीरोइन का चुनाव आपके इस फ़िल्म के लिए हुआ है?
देखिए, मेघा का चयन हम लोगों ने इसीलिए किया है क्योंकि मेघा मेरे कॉन्सेप्ट के लिए फिट थी। जो कैरेक्टर एक राइटर ने और हम लोगों ने जो डिज़ाइन किया है, जो कैरेक्टर का ऑरा है, जो कैरेक्टर एक लैंग्वेज को लेके चल रही है, चल रहा है, तो उसको हम लोगों ने फॉलो किया और मेघा मेरे सिनेमा के लिए बहुत ज़्यादा फिट थी संघर्ष टू के लिए। तो मेघा श्री के साथ मेरी ये दूसरी फिल्म है आफ्टर बोल राधा बोल, और बहुत ही डेडिकेटेड, बहुत ही अच्छी आर्टिस्ट है, चीज़ों को समझती है, जबकि भोजपुरी भाषी ना होते हुए भी वो अपना डेडिकेशन देती है, असिस्टेंट्स के पीछे ट्वेंटी फोर आवर्स लगी रहती है कि मुझे बताओ इस लाइन का मतलब क्या है। तो एक डेडिकेटेड आर्टिस्ट है और मेघा उस कॉन्सेप्ट के लिए, संघर्ष टू के लिए बिल्कुल फिट थी। जो कैरेक्टराइजेशन किया है हम लोगों ने हीरोइन का, उसके लिए हम लोगों को मेघा से बेहतर कोई नहीं नज़र आया।
अच्छा, और काफ़ी वीडियोस पहले ही खेसारी जी के साथ मेघा श्री के आए हैं, दोनों की केमिस्ट्री और दोनों का होना एक साथ स्क्रीन पर बहुत ज़्यादा पसंद लोग कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो तो कितना कितना शामिलता थी खेसारी जी की कि भाई फ़िल्म की हीरोइन, क्या उन्होंने भी बात की आप लोगों से या आप लोगों ने ही मिलकर के?
देखिए, जब एक सिनेमा बनता है तो जाहिर सी बात है सभी लोगों का एक साथ आना होता है। एक साथ आने के बाद में किरदार को एक दूसरे के सूझबूझ से चुना जाता है, ना कि हम ही हम हैं और तुम ही तुम हो वाला कभी सिनेमा नहीं बना पाता है। Cinema is all about team work.
हम्म।
तो जाहिर सी बात है सब लोगों के सुझाव आए, जब कैरेक्टराइजेशन आया तो बिल्कुल खेसारी जी का भी सुझाव आया और सारे लोग एक दूसरे के सुझाव से सहमत थे, इसकी वजह से मेघाश्री है।
मतलब finally Kajal Raghwani out.
Kajal Raghwani out से बेहतर मैं ये कहूँगा कि हम लोगों की फिल्म का चयन और कॉन्सेप्ट का चयन थी मेघाश्री।
लेकिन आपके जो सात नाम थे उसमें काजल राघवानी का भी नाम था।
तो कोई जी बिल्कुल सबका नाम था। आप काजल राघवानी पे क्यों फोर्स कर रहे हैं?
क्या बात, इसलिए क्योंकि इसलिए
वहाँ पे आम्रपाली जी का नाम था, अक्षरा जी का नाम था।
काजल राघवानी पे मैं इसलिए फोर्स कर रहा हूँ क्योंकि संघर्ष वन जो है काफ़ी अवार्ड उसने लिए हैं और उस फिल्म की वो हीरोइन थी, इस वजह से उस पर कर रहे हैं फोकस।
जी हाँ जी बिल्कुल
तो क्या काजल से आपकी बात हुई, किस बात पे आप लोगों को वो नहीं आपने कास्ट किया, क्योंकि टॉप सेवन में तो नाम चल ही रहा था।
बिल्कुल टॉप सेवन में तो नाम उनका है ही।
और
है ही मतलब फ़िल्में हैं वो अभी?
नहीं, ऐसी बात तो नहीं मैं कहूँगा कि वो फ़िल्म में है, बिल्कुल वो फ़िल्म में नहीं है। काजल राघवानी ये संघर्ष टू का हिस्सा नहीं बन पाई क्योंकि स्क्रिप्ट की डिमांड नहीं थी और कोई दूसरी वजह नहीं।
अच्छा ठीक है। इसके अलावा और कौन-कौन से स्टार कास्ट हैं जो आपकी फ़िल्म में नए चेहरे दूसरी इंडस्ट्री से आजकल तो साउथ और हिंदी इंडस्ट्री का चलन आ गया है एज ए विलन तो क्या कुछ बताएँ प्लीज़?
जी। देखिए बहुत सारे अभी मेघाश्री को चुनना ये मेरे स्क्रिप्ट की डिमांड थी, जबकि एज एन डायरेक्टर मैं एक मराठी इंडस्ट्री से बिलोंग करता हूँ, एक महाराष्ट्रियन हूँ। तो मेरा ये हमेशा से रहता है भोजपुरी में कि मैं भोजपुरी में जब भी काम करूँ ज़्यादा से ज़्यादा भोजपुरी लोगों को काम दूँ। जो एक्टर्स भोजपुरी माटी को से डेडिकेटेड है, बहुत ज़्यादा समय दे रहे हैं भोजपुरी फ़िल्में करने के लिए। कौन कितना सफल है, कौन कितना असफल है, वो बात की बात है। लेकिन मेरा हमेशा से ये मानना है कि मैं जितना ज़्यादा भोजपुरी एक्टर्स को प्रमोट करूँ एक भोजपुरी सिनेमा के लिए, वो ज़्यादा बेहतर है हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए, भोजपुरी सिनेमा के लिए, क्योंकि उनका हक सबसे पहले है।
तो कौन-कौन है भोजपुरी से किसको किसको आपने कास्ट किया है?
भोजपुरी में आ, आ, हमारे विलन हैं विनीत विशाल जी, उसके बाद में समर्थ चतुर्वेदी है एक पॉजिटिव रोल में, विनोद मिश्रा जी है, उसके बाद में माही श्रीवास्तव हैं, सबा खान हैं, मेघाश्री साउथ इंडस्ट्री से है, लेकिन वो हमारी डिमांड थी, हमारे कॉन्सेप्ट।
हम्म। श्वेता महारा का नाम नहीं है शायद।
श्वेता महारा अभी चीज़ें चल रही है, देखते हैं कैसे क्या होगा। और बहुत सारे किरदार हैं जो भोजपुरी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं प्रॉपरली। तो मैं यही चाहता था कि जितना ज़्यादा भोजपुरी आर्टिस्ट को मैं मेरे फ़िल्मों में रख सकूं, उतना ज़्यादा एक भोजपुरी सिनेमा, क्योंकि अल्टीमेटली मैं एक भोजपुरी सिनेमा बना रहा हूँ।
आपने अपने आपने आपने अवधेश मिश्रा, संजय पांडे जैसे दिग्गज विलन के नाम नहीं।
देखिए अभी नौ विलन्स है इस फिल्म में। अभी जो मैं bank जी हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ, नौ विलन है।
Nine villains O M जी हीरोइन कम से कम तीन से चार नाइन विलन।
अब सभी लोगों के एक एक नाम धीरे धीरे आपके सामने क्लियर होंगे। मैं तो चाहूँगा जब आप अभी जो मैं बैंकॉक का शेड्यूल कर रहा हूँ उसमें केवल विनीत विशाल है।
एक एक इम्पोर्टेंट सवाल कितने दिन की शूट होगी आपकी फ़िल्म?
जी हाँ, लगभग मान लीजिए कि कम से कम हम लोगों ने अभी तक तो शेड्यूल रखा है चालीस दिन का। अगर चालीस दिन में अगर हम लोग ये कंप्लीट कर पाए तो अच्छी बात है, शायद से आगे भी जा सकता है।
आगे भी जा सकता है मतलब अगर पचास साठ दिन की फ़िल्म शूट हो तो फ़िल्म जो है हो सकती है भोजपुरी में इतना अभी चल रहा है।
जी। देखिए फ़िल्म पचास साठ लाख साठ दिन की बात नहीं है। बेसिकली अगर आपके स्क्रिप्ट की डिमांड है,
मतलब चौवन दिन की भी बात नहीं है।
हाँ, तो स्क्रिप्ट की डिमांड है तो ज़ाहिर सी बात है एक डायरेक्टर उतना समय लेगा एक सिनेमा को बेहतर बनाने के लिए। और जब प्रोड्यूसर इतनी लागत से इतनी जगह पर शूट करना चाहता है तो ज़ाहिर सी बात है कि एक अपने आप में ज़िम्मेदारी दुगनी हो जाती है बतौर निर्देशक कि आपको आपका बेस्ट देना है, इसमें कोई एक्सक्यूज़ नहीं हो सकता।
बिल्कुल, मतलब फ़िल्म की डिमांड, डायरेक्टर की डिमांड और जितनी ज़रूरत है उतने दिन शूट हो सकती है।
जी।
ये कोई मतलब बहुत बड़ी बात नहीं है कि भाई पचास दिन साठ दिन फ़िल्म शूट हो रही है भोजपुरी की, जा रही है आजकल।
हाँ हाँ बिल्कुल। एक एक देखिए, मैं मैंने आपसे इंटरव्यू में पहले ही कहा कि बैरोमीटर्स को हम लोगों को तोड़ तोड़ना पड़ेगा। अच्छे सिनेमा का कैनवास आप तभी ला सकते हैं, पोर्ट्रे कर सकते हैं जब आप उसको प्रॉपरली डिफाइन करेंगे। जब प्रॉपरली डिफाइन करेंगे तो आपको टाइम चाहिए, डेज चाहिए। तो ज़ाहिर सी बात है जब प्रॉपरली डिफाइन करने के लिए जब जो वक्त लगना है वो तो वक्त लगेगा।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। और जाते जाते एक आखिरी सवाल आपसे कि आ, कब से हो जाएगी शूटिंग ये शुरू और वहाँ से तस्वीरें वीडियोस हमको देखने मिलेंगे?
बिल्कुल, बहुत जल्द, लगभग ये 9 से 10 तारीख तक हम लोगों का सबसे पहले बैंकॉक का शेड्यूल है। तो बैंकॉक के शेड्यूल के बाद हम लोग तुरंत दुबई शेड्यूल करेंगे और दुबई शेड्यूल के बाद हम लोग लगभग यूपी का शेड्यूल करेंगे और कच्छ का शेड्यूल करेंगे। तो कच्छ में भी 2-3 दिन की हम लोग की शूट है। तो मे बी हम लोग बैंकॉक के बाद शायद से यूपी आए, कच्छ आए, दुबई आए, ये प्रोडक्शन के पूरे क्या बोलते हैं अरेंजमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि प्रोडक्शन कहाँ पर पहले ज़्यादा कंफर्टेबल है।
डिपेंड करता है। बहुत शुक्रिया। Parag Patil जी हैं डायरेक्टर, Parag Patil स्टाइल सिनेमा के लिए जाने जाते हैं। जाते जाते तमाम दर्शक आपको सुन रहे हैं, क्या कुछ कहेंगे?
बिल्कुल, आपने जितना प्यार संघर्ष को दिया था, Parag Patil को दिया था, खेसारी जी को दिया था, Ratnakar Kumar को दिया था, संघर्ष के पूरे टीम को दिया था, उतना ही प्यार आप लोग संघर्ष टू को दीजिएगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि संघर्ष टू भी आपको उतना ही उत्तेजित करेगा, उतना ही रोमांच लाएगा जितना आपको संघर्ष दे चुका है।
Parag Patil जी से कोई सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, और कोशिश करेंगे कि इस फिल्म से जुड़ी खास अपडेट, एक्सक्लूसिव खबरें आप तक पहुंचाते रहे। बने रहे Desi Bharat के साथ। नमस्कार।